साथ लाग का इनाम पांच राज्यों में फैला क्राइम नेटवर्क हर्याणा का बड़ा गंगेश्टर जिसके नाम से न केवल आम लोग बलकी पुलिस वाले भी परिशान थे कौन है ये गंगेश्टर और कैसे ये पांच राज्यों की पुलिस के लिए चुनौती बन गया नमस्कार दोस्तों के लिए आपका स्वागत है मैं हूँ प्रभुद्य चौहान और आप देख रहे हैं खास पेशकस जठेली का काला दिल्ली पुलिस के शिकंजे में आजुका काला जठेली नाम का गंगेश्टर वास्तों में हरियाना के सोनी पत का रहने वाला है सोनी पत में इस्तित जठेली गाओं के नाम से उसे काला जठेली के नाम से भी जाना जाने लगा इसका असली नाम संदीप सिंग उर्फ काला है उसके नाम के साथ जठेली कब जुल गिया ये पुलिस भी नहीं जानती हाला कि पुलिस के पास उसकी और उसके गुर्गों की कर्तूतों की एक लंबी फेहरिस्त है सोनी पत का रहने वाला काला जठेली दुबई और मलेशियम बैड़ कर अपना गैंग चलाता था दिल्ली के चर्चित सागर धंकल हत्या कान के बाद कुख्यात गैंगेश्टर काला जठेली का नाम चर्चाओं में आया दरसल पहलवान सागर धंकल के साथ हमले के वक्त मौझूद सोनु महाकाल गैंगेश्टर काला जठेली का दिस्सदार है आकिरकार पुलिस ने साथ लाक के इनामी बदमाश काला जटेली को गिरफतार कर लिया ये वही काला जटेली है जिस से रेसला सुशील कुमान ने खुद को जान का खत्रा बताया था आई जटेली की खरीद फरोक्त सहीत कई काले कामों के लिए जटेली का साथ हास मिला लिया था लेकिन बाद में दोनों में दुश्मनी हो गई दिल्ली के स्टेडियम में पहलवान सागर धंकल की पिटाई के बाद मौत के मामले में सुशील गिरफतार हो गया सागर के साथ सोनु मागल नामक शक्स की पिटाई हुई जो रिष्टे में काला जटेली का भांजा होने के साथ यसाथ दाईना हाथ भी माना जाता है तिहार में बंद कुख्यात नीरज बवाना के दुश्मन काला जठेली के खौफ का आलम ही क्या है इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि सुशील ने गिरफतारी के बाद उससे अपनी जान का खदरा बताया था जठेली गैंग की नजर दिली एंसियार की विवादिस संपत्तियों पर रहती है उसे पंजाब राजस्तान के कुख्यात लौरेंस विश्नोई गैंग का साथ भी हासिल है दो फरवरी दो हजार बीस को गुलगाओ पुलिस संदीप उर्फ काला जठेली को फरीदाबाद अदालत में पेशी के लिए लेकर आई थी वापस ले जाने के दोरान गुलगाओं मार्ग पर इसके गैंग के बजमासों ने पुलिस की बस को घेल लिया था और तावर तोड़ गोलिया बरसा कर काला जठेली को चुला लिया था इस मामले में डबुगा थाने में मुकदमा भी दर्ज हुआ था आई आपको ग्राफिक्स के मार्दम से दिखाते हैं काला जठेली के आपराधिक जीवन का सफर 2004 में जठेली के खिलाब जपट मारी का केस दर्ज हुआ हर्याना के सांपला गोहाना में हत्याओं में नाम सामने आया इन हत्याओं के बाद काला ने फिर मुड़ कर पीछे नहीं देखा संदीप उर्फ काला पर दर्ज हैं 31 गंभिर मामले काला पर घोशित्या जा चुका है साथ लाख का इनाम 13 हत्या चार हत्या का प्रयास समेथ 31 मामले दर्ज 29 सितंबर 2004 को दर्ज हुआ था पहला केस सिर्शापुर में मित्र के साथ मुबाईल लूट कर भाग रहा था दिल्ली के समयपुर बादली में दर्ज हुआ पहला मामला 2009 में रखा था गंभिर अपराज की दुनिया में कदम 2009 में पहला कतल हर्याना के साथ में लूट के दोरान किया 2010 में अगले साल ही गोहना में एक और कतल किया इसके बाद उसे पुलिस ने गिरफतार किया था 2015 सोलह में कतल के मामले में उमर कैद की सजा दो फेरवरी 2020 में गुरुग्राम में पेशी के दौरान हो गया था फरार परिदाबाद पुलिस के चंगुल से भाग गया था काला जठेडी इसके बाद एक के बाद एक तेरहा हत्याओं को अंजाम दे डाला पुलिस ने काला जठेडी को कर लिया था गिरफतार लेकिन उसके साथियों ने उसे फिल्मी अंदाज में छुडा लिया था फरवरी 2020 में पुरिदाबाद पुलिस उसे पेशी पर ले जा रही थी रखा है इनाम पुरिदाबाद पुलिस ने पाच लाख का इनाम रखा है काला जठेडी पर जबकि गुरूगराम स्टीएफ ने दो लाख का इनाम रखा है काला पर दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने मकोका के तहट दर्स की है FIR हर्याना के लावा दिल्ली पुलिस ने भी रखा है एक लाख का इनाम इनके गैंग को यह काफी लंबा चोड़ा गैंग है और आपको भी पता है कि पिछले साल सवा साल में डेली पुलिस ने इसके गैंग को बिलकुल लगभग लगभग में सतना भूत कर दिया जितने मेजर क्रिमिनल्स इस गैंग के थे उन सब को गिरफ़तार कर लिया गया तो यह जो अब समझ में आ रहा है वो यह है कि इस गैंग की ही एक साजिश थी कि किसी तरीके से लौ एंफोर्स्मेंट का अटेंशन इसके उपर से डाइवर्ट किया जाए और उस साजिश के चलते हुए इन लोगों ने यह कहानी एक तरीके से मार्केट में छोड़ी कि काल कर रही है हमारे एक बहुत के पिबल कालीक है तो उसके बारे में मेरी और से कोई कमेंट देना उनुचित होगा असपास केसे हैं मर्डर, एक्स्टॉर्शन, लैंड ग्राइब और डेकवर्टी के जिनकी हमें कन्फर्म जानकारी है तो यह तो हो गया इसकी वारदातों का सि तो हमजरा रेजिस्टर्ड एफाई आर्स है गैंग मेंबर्स की जहां तक बात करें तो शूतर्स इस गैंग के पास बहुत सारे हैं जैसे आपको पता है इसमें लॉरेंस विश्णोई है जो पंजाब और हर्याना देखता है इसमें सूबे गुर्जर है हर्याना का आननपा का भी राजस्थान के बड़े एडिया में एक टैम पे वर्चस हुआ करता था तो यह सारों का जो क्रिमनल अलाइंस है प्लस इनके पास जो बाहर वन लोग बैठे हुए है जिनके बारे में कई बार पढ़ चुके हैं गोल्डी वरार है काली राना है तो सब मिला करके हम लो आप देख रहे हैं के नियोज खबरों का सार्थी देखें कौन नेया खिलाडिया है समझा देते हैं फ्यार से समझाएंगे यह तो अपनी जुआ है जुआन एक हो तो दिल भी एक होने चाहिए विमल बोलो जुआ के सुरी कोट कचेरी के नालगे चक्कर सबसे अधिक यही है वैतर लेकिन बढ़ी जाए पाला तो कहां जाएं क्या करें घबराएं नहीं अब हर मुश्किल हो गिया साथ के न्यूज इंडिया का वखील आपका देगा समाधा कीजिये कोल पूछिए अपने सवार वखील आपका हर रिविवार दो पहत पील पज़े केवल के न्यूज इंडिया का आप देख रहे है के न्यूज खबरों का सार्थी जो सुरच्चा एजन्सियों के होच उड़ा देने वाले थे दिल्ली पुलिस की इस्पेशल सेल ने काला जठीली से पूस्ताज के बाद बताया था कि ये गैंगेश्टर और उसके साथ गिरपतार की गई लेडी डॉन अनुराधा दोनों भारत छोड़कर कनाड़ा में शि ज्ठीली को गरफतार करने के बाद लगातार विस्तार से पूस्ताच करती रही इस पूस्ताच में काला जठीली ने कई राज भी खो लेते हैं। पूस्ताज के दोरान ही ये जानकारी मिली थी कि काला जठेली के साथ गिरफतार राजस्तान की चर्चित लेडी डॉन अनुराधा के साथ उसकी शादी हो चुकी है। इन दोनों ने उत्तरा खंड के हरिद्वार में विवाह किया था। शादी के बाद दोनों कनाडा शिफ्ट होने की फिराग में थे और वहीं से अपराद का काला कारोबार चलाने की इनकी योजना थी। लेकिन उससे पहले ही दिल्ली पूलिस की स्पेसल सेल ने दोनों कुछात अपरादियों को गिरफतार कर लिया। पुलिस की पूस्ताज में ये भी पता चला था कि काला जठेडी अपनी गैंगेश्टर, पतनी, अनुराधा और रिवालवर रानी का पासपोर्ट नेपाल से बनवा रहा था। गैंगेश्टर ने पूस्ताज में बताया था कि उसके गुर्गे दिल्ली और देश के कई अन्राजियों में फैले हुए हैं। इस्पेशल सेल के डडार पर हरियाणा के सोनी पत का रहने वाला मनपीश राधी, मच्ची गैंगेश्टर, गोल्डी बरार, कैथल निवासी मन्जीस राधी और जधजर का रहने वाला दीपक भी है। इस्पेसल सेल के टीम इन अपराधियों की गंबीरता से तलाश कर रही है काला जटेली की गिरफतारी के बाद दिल्ली पुलिस के स्पेसल सेल के डी सीपी मनीज चंद्रा ने पत्रकारों से वारता कर इस पूरी जानकारी दी थी पंद्रा तो मकदमें ऐसे हैं जो रिजिस्टर्ड है जिनमें यह वांटेड है जिसमें एक मकोका भी है और यह मैं सिर्फ दिल्ली की बात कर दो यह है कि अनुराधा आननपाल का जब इनकाउंटर रुआ उसके बाद से यह फरार चल रही थी और अनुराधा कहीं न कहीं लॉ इराना है जो बैंकोप से हम मानके चलते हैं यह उपरेट कर रहा है एक गोल्डी बरार है जो कैनेडा में है वैंकूवर यह टोरंटो साइड में एक नया नाम मॉंटी है जो यूके में है तो यह तीन तो हमको पता है कि उनके साथ इनका असोसियेशन है क्योंकि यह बहुत लंबा चौड़ा एलाइंस है तीन-चार स्टेट्स का मामला है तो इसमें अभी टार्गेट्स कौन है कैसे थे उसके बारे में कुछ कहना परिमेचोध होगा अनुश्यू दिल्ली पुलिस ने खुंखार गंगेश्टर काला जठेली को उत्तर प्रदेश के सहारनपुर से गरफतार किया था पुलिस ने काला को गरफतार करने के लिए एक ऑपरेशन चलाया था जिसका नाम OPD-4 दिया गया था ये बदमाच इतना शार्तिर था कि दिल्ली पुलिस को अपने मिशन को गुप्त रखना पला था काला जठेली दिल्ली पुलिस से भी 24 गंटे आगे चल रहा था दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल कोड के जरिये एक दूसरे के साथ संपर्क में थी आपरेशन को अंजाम देने के लिए कोड में भी बदलाओ किया जा रहा था जैसे जैसे पुलिस काला जठेली के नजदीक दबिश दे रही थी पुलिस अपने कोड में बदलाओ भी कर रही थी घंटों के हिसाब से आपरेशन को लीड करके एक दूसरे से संपर्क किया जा रहा था और फिर आखिरकार दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने मोस्ट वांटेड क्रिमिनल संदीप काला और उसकी सहयोगी अनुरादा को साहरनपूर से गिरफतार कर लिया कुख्याद गैंगेस्टर काला जठेड़ी की दहशत पंजाब, राजिस्थान, उत्तर प्रदेश और हर्याणा से लेकर दिल्ली तक थी अनुरादा का खौफ राजिस्थान और हर्याणा में भी था, दिल्ली पुलिस उसकी गरफतारी से पहले बीते च्छे महिनों से इस कुख्याद अपरादी के पीछे लगी थी, दिल्ली पुलिस का ऑपरेशन OPD-4 बिल्कुल अलग तहका था तीस अधिकारियों ने 10,000 किलोमीटर तक इनका पीशा किया, काला जठेडी लगातार लोकेशन बदल रहा था कुख्याद अपरादी की गरफतारी के बाद पुलिस ने कहा था कि ऐसा लग रहा था कि जैसे हम भूत का पीशा कर रहे हैं जब तक वो पकड़ा नहीं गिया, तब तक यकीन करना बहद मुश्किल था एहमदाबास से लेकर मुंबई, पटना, राजिस्थान के कई शहरों में ये बदमाश लगातार लोकेशन बदल रहा था काला जठेडी के साथ ही ग्रफतार उसकी पार्टनर अनुराधा को काला रिवालवर रानी बुलाता था विदेशी काला जठेडी अपने साथ एक चैनिज रिवालवर रखता था जठेडी के गैंक को यूके, बैंकॉक और कनाडा में बैठे अपराधी सपोर्ट करते थे ताली राणा बैंकॉक में रहता था, मौन्टी यूके में रहता है और वहें गोल्डी बरार कनाडा में रहता है ये कुख्यात अपराधी लगा तार काला जठेडी के संपर्क में बने हुए थे इस गैंग के तार अंतराश्टी संगीन अपराधियों से भी जुड़े थे लेडी डॉन अनुराधा और काला जठेडी के पास से बरामत पहचान पत्रों के मुताबिक दोनों ने शादी कर ली थी इन्होंने अपना नाम पुनीद भल्ला और पूजा भल्ला रखा था जिस वक्त कुख्यात अपराधी पकड़ा गिया उस वक्त इसने खुद को सीखो का पहनावा पहने हुए दिखाया था दाढ़ी बढ़ा कर अपराधी ने पकड़ी भी बांदी थी काला जठेडी हमेशा कैमरों का ध्यान रखता था ये जहां भी जाता है वहाँ इसकी कोशिश रहती थी कि कैसे कैमरों से बचा जाए बदमाश को इस बात की जानकारी थी कि खुफी आजेंसियां इसके पीशे पड़ी हुई हैं काला जठेडी की गिरबतारी के बाद पुलिस को एक और बड़ी सबलता मिली हरियाना पुलिस एक करोण बीस लाग रुपए की जालसाजी के मामले में आरोपी काला जेट्री के साथी दीपक गुलिया की तलाश कर रही थी संदीप वगिरो के अनस अदस्यों के जेल जाने के बाद गुलिया गिरो चला रहा था संदीप के निर्देशों पर ये पंजाब, चंडीगर, हरियाना और दिल्ली एंसियार से उगाही करने में लगा हुआ था दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने संदीप उर्फ काला जेट्री गिरो के गैंगेश्टर दीपक गुलिया को जुलाई महिने में गिरफतार किया आरोपी ने शराप के काले धंदे पर कब्जा करने के लिए अपनी बहन की शादी संदीप काला जेट्रीली के भाई से करा दी थी दिपक गुलिया कुख्यात गैंगेश्टर संदीप उर्फ काला जेट्रीली के सबसे भरोसे मन्द सदस्यों में से एक है वो संदीब के भाई प्रदीब का साला है जो वर्तवान में रोहतक हरियाना की सुनारिया जेल में बंध है दीपक गुलिया ने पूश्ताज में खुलासा किया है कि वो अपने खिलाब दो आपरादिक मामलों यानि धोका दली के एक मामले और रुपए के अपरादिक गवन के एक मामले में जमानत मिलने के बाद फरार था इसने साल दोजा अठारा में पिट्रोल पंप दिलाने के नाम पर रेयल स्टेज एजेंट से एक करोड़ बीस लाग रुपए ठग लिये थे दूसरा अमला गुरुगराम का चेक बाउंस का है दीपक गुलिया ने पूस्ताज भुकलासा किया था कि वो संदीब के गैंग के लिए उसके दिये गए निर्देशों पर काम कर रहा था उसकी संदीब से पहली मुलाकात हरियाना की सुनारिया जेल में साल 2018 मुही थी दीपक गुलिया ने अपनी बहन की चादी प्रदीब के साथ साल 2019 में काला जठेली की साथ घनिच संबन मनाने के लिए कर दी थी ताकि उसे अपने शराब वेऊसाय में लाब मिल सके दीपक गुलिया हरियाना में सराब के धन्दे से जुडा रहा है वरतमान में उसकी तीन सराब की दुकाने दिल्ली में मकोका के एक मामले में संदीक विग्रफतारी के बाद से दीपक गुलिया गिरोग की अवैध गतिविधियों जैसे धमकी देना वैवसाईयों से सुरक्षाराशी की वसूली कर रहा था संदीप उर्फ काला जठेडी और उसके विरोग के इशारे पर पंजाग, चंडिगड, हर्याना और दिल्ली NCR शेतर में प्रॉपर्टी डिलर, सटा संचालक, शराब कारोबारी से रंगदारी वसूल रहा था वो संदीप और उसकी प्रेमिका अनुराधा के निमित संपर्क में था, अनुराधा पहले राजिस्थान के पुख्याद गैंगेस्टर आनन्द पाल की सहयोगी थी, आनन्द पाल मुटभेड में मारा गया था, इस्पेशल सेल, डी सीपी, जस्मीत सिंग के अनुसार अपराद की दुनिया में संदीप उर्फ काला जठेडी के नाम को कयम रखने के लिए दीपक गुलिया गिरो को संगठित कर रहा है, संदीप मकोका में जेल में बंद है, दीपक गुलिया वा गिरो के अनिसदस्त दिली अंसियार में सक्री हैं, उन्होंने बताया कि इंस्प एक्टर ची कुमार वा एसाई राजेश कुमार की टीम ने राजधानी कॉलेज के पास घेरामंदी कर गाउं दर्यापूर बादली हर्याना निवासी दीपक गुलिया को गिरफतार कर लिया था ये फिलहाल राणा रेजिदेंसी राजाराम विहार आईटी पार्क देहरादू बरामत किये गए थे मार्च 2010 में सोनी पत्के गोहना में हत्या को अंजाम दिया काला जठेली कभी दुबाई तो कभी मेलेशिया में बैटकर हिंदुस्तान में अपने गैंग को आपरेट करता रहा काला जठेली पर दिल्ली पुलिस ने भी एक लाग का इनाम रखा है लेकिन ये कितना कुख्या इसका अंदाजा इस बात से लगाए जा सकता है कि अराणा पुलिस ने एक काला जठेली की किरफ्तारी पर साथ लाग का इनाम खोचित किया संदीप काला जठेली विदेश से ही अब कुख्यार के इंगेश्टर लॉरेंस बिशनोई गैंग का भी आपरेट कर रहा है पुलि दिली एंसियार में देशत पहला कर बले बले उद्योग पतियों से वसूली करने का जिम्मा काला जठेली ने बकू भी निबाया लेकिन इसी बीच हरियाना एस्टीअप ने थाइलैंड से इस गैंग के मुखी सूटर राजु वसूदी को गिरफ्ता कर लिया तो इनके गैं झाल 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 झाल